नमस्कार, Gardening Aesthetics के लिए मैं अनीता दिनेश आपका स्वागत करती हूँ। ये जो आप टिप टिप की आवाज़ सुन रहे हैं, ये बारिश की आवाज़ है और कल रात से ही हमारे यहाँ ऑफिशियली मानसून का आगाज़ हो गया है और ये जो मानसून की पहली बारिश है, ये हम सब के, हमारे प्लांट्स के, सारे ही क्रीचर्स के चेहरे पर मुस्कान लाने वाली है और इतनी तपती गर्मी के बाद ये जो बारिश की फुहारें होती हैं, ये हमारे मन को और हमारी आँखों को दोनों को तरोताज़ा कर देती हैं। सारे प्लांट्स धुलने के बाद इतने शाइनी और इतने ब्यूटीफुल दिखाई दे रहे हैं। इस बारिश में जो लोग बहुत ज़्यादा गार्डनिंग के शौकीन नहीं हैं, जिनको बहुत ज़्यादा प्लांट से, प्लांट वैरायटीज़ से सरोकार नहीं है, वो भी एक रिचुअल के तौर पर कम से कम दो चार ऐसे प्लांट्स ज़रूर होते हैं जिनको घर में लगाना चाहते हैं, घर में लगाना पसंद करते हैं। बारिश के मौसम में आपने भी सोच रखा होगा कि मुझे, हमें प्लांट खरीदने हैं, कुछ नए प्लांट ऐड करने हैं, या फिर एकदम ही प्लांट नहीं है, या आपको गार्डनिंग अभी शुरू करनी है, तो आप कौन-कौन से प्लांट चुनें, इस पर मैं एक पूरी ही सीरीज़ बना रही हूँ। आज उस सीरीज़ का पहला वीडियो है जिसका टाइटल मैंने मानसून बजट गार्डनिंग रखा है। इसमें मैं आपको अंडर हंड्रेड रुपीज़ में जो प्लांट आते हैं उनमें से कुछ ऐसे प्लांट के बारे में बताऊंगी जो कि कम कीमत में भी मिलेंगे, परेनियल है यानी कि साल भर चलेंगे, तो आपको आ, हर छठे महीने खर्चा नहीं करना पड़ेगा और साथ ही साथ इनमें फ्लावरिंग भी होती है। बहुत सारे लोग जो बहुत ज़्यादा जिनके घरों के आसपास या जिनको नर्सरीज़ के बारे में आइडिया नहीं है और वो काफ़ी सारे प्लांट को ऑनलाइन एक्सप्लोर करते हैं, तो उनको लगता है कि ये प्लांट्स तो काफ़ी महंगे होते हैं और वो इनको अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, कैसे लगाएं। तो सबसे पहली तो मेरी ये सलाह है कि आप अपने शहर में नर्सरी पता करिए, वहाँ पे जाइए। नर्सरी में और ऑनलाइन प्लांट्स की कीमत में ज़मीन आसमान का दूने का फ़र्क होता है, क्योंकि उनको पैकेजिंग करनी पड़ती है, उनको कुरियर के पैसे देने पड़ते हैं, उनके बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं। पर नर्सरी में जब आप जाते हैं तो वही प्लांट आपको आधे से भी कम कीमत में मिल जाएगा जो ऑनलाइन आपको काफ़ी ज़्यादा प्राइस में दिखाई दे रहा है। दूसरी बात है कि जिनको नर्सरी की कीमत भी ज़्यादा लगती है, उनके लिए हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट की बहुत सारी नर्सरीज होती हैं। छोटे शहरों में एक ज़रूर नर्सरी होगी और बड़े शहरों में दो, तीन, चार भी नर्सरीज होती हैं। आप अपने शहर में गूगल करके हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट की जो नर्सरी है उसके बारे में पता लगाइए, वहाँ पे जाइए, आपको वहाँ पे पाँच रुपये, दस रुपये, पच्चीस रुपये, तीस रुपये इस तरह की कीमत में प्लांट्स मिलेंगे। आप उनमें अपने मनपसंद पसंदीदा वैरायटीज़ को चुनिए और अपने घर में ला करके लगाइए। छोटी सी जगह है दो चार लगाइए, बड़ी जगह है ज़्यादा लगाइए, पर प्लांट्स लगाइए ज़रूर, क्योंकि ये आपके आसपास के वातावरण को तो स्वच्छ करते ही हैं, साथ ही साथ आपको प्रकृति से जोड़ते हैं। और अगर आप प्रकृति से जुड़ते हैं तो आप में मानवीय जो भावनाएँ हैं वो ज़्यादा होती हैं, ज़्यादा तादाद में उभर के आती हैं और आप इंसान के साथ साथ हर एक क्रीचर की कीमत को समझने लगते हैं, उसके प्रकृति में योगदान को समझने लगते हैं। तो इस इस मानसून आप ज़रूर अपने बजट के अकॉर्डिंग प्लांट वैरायटीज़ एक्सप्लोर कीजिए। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी प्लांट वैरायटीज़ बता रही हूँ जो पूरे साल भर फूल देने वाली होती हैं, एक्सेप्ट 15-20 दिनों के जब कड़ाके की सर्दी पड़ती है उनमें आमतौर पर फ्लावरिंग होती रहती है। इनको मेंटेनेंस की भी कोई खास ज़रूरत नहीं होती है और ख़ास करके ये साउथ डायरेक्शन और वेस्ट डायरेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं क्योंकि इनको छः से आठ घंटे की धूप चाहिए और इन दोनों डायरेक्शन में उनको इतनी धूप पर्याप्त मिल जाती है कि उनमें अच्छे से फ्लावरिंग होती रहती है। तो चलिए आज इन्हीं वैरायटीज़ के बारे में बात करूंगी। हालांकि इन तमाम वैरायटीज़ पर मैं डिटेल में वीडियो बना चुकी हूं, जिनके लिंक टाइम टू टाइम इस वीडियो में आपको मिलेंगे। उनको जा करके आप उन वीडियोस से उनके बारे में जो अतिरिक्त जानकारी है उसको कलेक्ट कर सकते हैं। इसमें मैं सिर्फ प्लांट वैरायटीज़ से और उनके से जुड़ी हुई एक इंपॉर्टेंट बात को आपको बताऊंगी जो उनकी केयर से में सबसे ज़्यादा अहम है, क्योंकि अदरवाइज़ वीडियो बड़ा हो जाएगा और मेरा उद्देश्य इसमें आपको प्लांट वैरायटीज़ के बारे में बताना है ताकि अब की बारिश जब आप अपनी प्लांट की शॉपिंग करें तो आपको पहले से आइडिया हो कि आपका बजट क्या है, आप कौन से प्लांट की तरफ आपको ध्यान देना चाहिए, आपकी जो बैल्कनी है, आपका जो गार्डन है उसकी फेसिंग किस डायरेक्शन में है, उस डायरेक्शन के हिसाब से अगर आप प्लांट लगाएंगे तो वो फ़ायदेमंद होगा क्योंकि उसकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उसको उस डायरेक्शन में मिलेंगी और प्लांट आपका हेल्दी और अच्छे से ग्रो करेगा। तो चलिए देर नहीं करेंगे, जल्दी से वीडियो को शुरू करेंगे।
सबसे पहला flowering plant tecoma है। Tecoma के बेल शेप के जो फ्लावर्स होते हैं, ये हमिंग बर्ड यानी कि जो ब्लैक सनबर्ड्स होती हैं ब्लैकिश ब्लू कलर की, उनको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं। तो अगर आप ये अपनी बालकनी में लगाते हैं तो आप समझ लीजिए कि जो सन बर्ड्स होती हैं वो आपकी यहाँ की परमानेंट मेंबर हो जाएंगी, उनका आना जाना आपके यहाँ शुरू हो जाएगा। ये एक बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, इसको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है। और अगर साउथ डायरेक्शन में या वेस्ट में इसको लगाते हैं, चाहे कितनी भी कड़क धूप पड़ती हो, अगर इसमें आप प्रॉपर वाटरिंग करते रहेंगे रेगुलर, तो इस प्लांट में फूलों की कोई कमी नहीं होने वाली है और काफ़ी हैवी ब्लूमर प्लांट होता है ये। बस आपको करना ये है कि साल में कम से कम तीन बार इसको डीएपी और पोटाश थोड़ी-थोड़ी मात्रा में देना होगा, जिससे कि इस प्लांट में न्यूट्रिशन की कमी न होने पाए और फ्लावर्स रेगुलर फॉर्म होते रहें और बने रहें। और इसकी लंबाई करीबन साढ़े तीन चार फीट तक होती है, इसलिए अगर आप इसको थोड़े अच्छे बड़े पॉट्स में लगाएंगे तो ये प्लांट काफ़ी बुशी, काफ़ी घना हो जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इसकी जो लीव्स होती हैं वो जब आप बहुत गौर से उसको देखेंगे तो वो डार्क ग्रीनिश ब्लू कलर की होती हैं। बहुत ज़्यादा इसकी जो देखभाल है वो आपको नहीं करनी होती है। बस आपको दूसरे साल इसको या तो रिपोर्ट करना पड़ेगा या इसकी ऊपर की पाँच छः इंच की मिट्टी को चेंज करके इसमें वापस ऑर्गेनिक मैन्योर से rich fertile well drained soil डालनी पड़ेगी ताकि इसकी जो सॉइल है वो रिप्लेनिश हो जाए और प्लांट वापस अच्छे से ग्रो करने लगे। Texas sage भी एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और इसकी जो सिल्वर कलर की लीव्स होती हैं और पर्पल कलर के जो फ्लावर्स होते हैं, ये दोनों मिल करके इस प्लांट को देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव और आकर्षक बनाते हैं। इसकी लंबाई भी ऑलमोस्ट तीन चार फीट के करीब होती है। ये भी एक झाड़ीनुमा प्लांट है जिसकी कि पानी की रिक्वायरमेंट काफ़ी कम है। बहुत ही ज़्यादा तीखी धूप वाले एरिया में ये खुशी खुशी ग्रो होता है। आपको इसकी केयर के नाम पर साल में दो बार पी और पोटाश का कॉम्बिनेशन डालना पड़ेगा। सॉयल वेल ड्रेनिंग होनी चाहिए, यानी उसमें बालू की और मिट्टी की क्वांटिटी बैलेंस्ड होनी चाहिए सो that कि वाटर लॉगिंग ना हो। अल्टरनेट डे या तीसरे दिन इसमें वाटरिंग करिए और जैसे ही बारिश होने का मौसम होगा, बारिश आएगी, इसकी पूरे स्टेम्स में गुथे हुए फूल खिल जाते हैं। देखने में इतना खूबसूरत ये प्लांट लगता है कि अगर आपके यहाँ बाहर ग्रीन बेल्ट में जगह हो या फिर अंदर आपको क्यारियों में लगाना हो या फिर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा धूप आती हो, अपने टेरेस गार्डन में आप छः सात इसके प्लांट लाइन से लगा दें तो जब इसमें फूल खिलते हैं तो इतना खूबसूरत वातावरण हो जाता है कि देखने वाले का जो दिल है वो एकदम सम्मोहित सा हो जाता है। अगला खूबसूरत प्लांट है Crossandra. ये orange colour, reddish orange colour और ब्लू कलर में इसके फ्लावर्स आते हैं और ये प्लांट की जो लीव्स होती हैं वो काफ़ी डार्क कलर की होती हैं और उसके साथ ऑरेंज कलर के या फिर रेडिश ऑरेंज कलर के जो फूल होते हैं वो इसको बहुत ही खासा आकर्षक बनाते हैं। ये ओरिजिनली साउथ इंडिया का नेटिव प्लांट है और ये श्रीलंका में और साउथ इंडिया में बहुतायत में पाया जाता है। और अगर आप फेमिलियर होंगे वहाँ से तो आपने देखा होगा कि वहाँ की महिलाएँ इसके बालों में इसके गजरे को लगाना बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं। ये प्लांट भी चाहता है कि इसकी सॉयल ह्यूमिड बनी रहे पर ओवर वाटरिंग ना हो और वेल ड्रेन्ड सॉयल में इवन ये प्लांट ऐसा है, ये तो रेड कलर की चिकनी मिट्टी में भी बहुत अच्छे से ग्रो होता है और ये धूप में तो अच्छा खिलता ही खिलता है। साथ ही अगर हल्का सा शेड भी होता है या फिर छाया होती है, आप बालकनी के अंदर लगाना चाहें तो भी ये प्लांट अच्छी तादाद में फूल देता है और ये हैंगिंग बास्केट्स में लगाने के लिए बहुत ही ज़्यादा आइडियल प्लांट है और साथ ही साथ आप इसको क्यारी में भी लगा सकते हैं। इसके फूल देखने में अच्छे लगते हैं और ये प्लांट भी आपको हंड्रेड रुपीज़ के अंदर किसी भी नर्सरी में मिल जाएगा। Jungle geranium यानी कि ixora एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बंचेस में खिलने वाला प्लांट है और इसके जो ओरिजिनल प्रजाति है वो भी एक छः सात फीट की लंबी झाड़ी होती है, जिसमें बारिश के दिनों में, गर्मियों के दिनों में नवंबर तक गुच्छे में फूल आते हैं जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहते हैं। इसके फूल जो हैं वो काफ़ी लंबे समय तक बने रहते हैं, इसलिए ये प्लांट क्यारियों में लगाने के लिए, ग्रीन बेल्ट में लगाने के लिए, पॉट्स में लगाने के लिए बहुत माफिक है। इसकी बहुत सारी नई हाइब्रिड प्रजातियां आती हैं जो उतनी लंबी नहीं होती हैं, उनको आप हैंगिंग बास्केट्स में भी लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में भी ये प्लांट बहुत ही अच्छे से खिलता है और देखने में अच्छा लगता है। इसको भी आपको साल में दो तीन बार डीएपी के संग आपको पोटाश डालना है, सो that इसमें फ्लावरिंग अच्छे से होती रहे। जाड़ों के समय में बहुत ज़्यादा जब पंद्रह बीस दिन सर्दियां पड़ती हैं तो इसको थोड़ा सा संभालने की ज़रूरत होती है, क्योंकि उस समय इसके ठंड की वजह से मरने का डर होता है। पर सर्दियों में अगर इसकी सारी पत्तियां चली भी जाएं तो गर्मियों में ये प्लांट वापसी कर लेता है, यानी कि इसमें जो रुकी हुई ग्रोथ होती है वो स्टार्ट हो जाती है। ये प्लांट भी इस तरह का प्लांट है कि आप एक बार लगाएं तो ये आपको ज़िंदगी भर फूल देता रहेगा। इसकी काफ़ी लंबी लाइफ स्पैन होता है और ऑलमोस्ट मेंटेनेंस फ्री है। बस आपको पानी इसको रेगुलर डालना है, क्योंकि ये नेचुरली जिस क्लाइमेट में पैदा होता है, जहाँ होता है वो साउथ इंडिया और श्रीलंका है, तो वहाँ पे नमी और ह्यूमिडिटी बनी रहती है। बस हमको ये ध्यान रखना है कि ये प्लांट एकदम पूरी तरह से सूखने ना पाए, पर इसमें हमको ओवर वाटरिंग भी नहीं होने देनी है। आखिरी जो प्लांट है वो blue daze है। Blue daze यानी कि विष्णुकांति एक छोटा झाड़ी नुमा प्लांट है जो कि हैंगिंग बास्केट्स में, क्यारियों में, हेजेस के तौर पे लगाने के लिए बहुत ही ज़्यादा माफिक है। इसके फूल एक्चुअली ब्लू कलर के होते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ने-, नेचर में ब्लू पिगमेंट्स बहुत कम पाए जाते हैं, इसलिए रियल ब्लू जो फ्लावर्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं और blue daze उनमें से ही एक है। तो अगर आप नीले फ्लावर लगाने के शौकीन हैं तो blue daze आपके लिए एक आइडियल फ्लावर है। ये हैंगिंग बास्केट्स में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और साथ ही साथ पूरी गर्मियाँ, बरसात ये बहुत बड़ी तादाद में इनमें फूल खिलते हैं और ये नीले रंग के छोटे-छोटे फूल देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। विजुअली ये काफ़ी अपीलिंग होते हैं। मेंटेनेंस फ्री प्लांट है, इसमें भी आपको साल में दो तीन बार पोटाश और डीएपी की एक डोज देनी होगी, जिससे इसमें फ्लावरिंग लगातार होती रहे। सर्दियों में आप इसको प्रून कर दीजिए और जैसे जैसे थोड़ी सी ठंड ख़त्म होगी और मौसम में थोड़ा गर्माहट आएगी, ये वापस अपने पॉट्स में अच्छे से ग्रो होने लगता है और वापस इसमें फ्लावरिंग होने लगती है। इसलिए आपको इस प्लांट को भी लगाना एक बार है, मगर आप इसको सालों साल चला सकते हैं। बारिश के दिनों में आप इसकी अनलिमिटेड कटिंग्स बना सकते हैं, इस प्लांट को डिवाइड करके नए प्लांट्स बना सकते हैं और ये प्लांट आपके कलेक्शन में से कभी भी ख़त्म नहीं होता है।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो अपने गार्डनिंग लविंग फ्रेंड्स के संग शेयर करें। साथ ही साथ आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और इससे हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, लगता है कि मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो और ज़्यादा इंकरेजमेंट मिलती है नए और अच्छे वीडियोज़ लाने के लिए। Thank you very much.